हेलो गाइस, वेलकम टू माई यूटूब चैनल सुबम आटू वायर्ड आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हॉन्डा एक्टिवा 7G स्कूटर के बारे में हॉन्डा एक्टिवा 7G जखास डिजान के साथ जल्द होगी लांच अगर आप कोई AC स्कूटर खरीदेना चाहते हैं जिसमें आप कोई स्टाइलिस डिजाइन, बहतरीन फीचर्स और कीमत भी कम हो तो हॉन्डा एक्टिवा 7G आप के लिए वेस्ट हो सकती है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं अगर इस स्कूटर की लांचिंग डेट की बात करें तो हॉन्डा की टिवा 7G स्कूटर जल्द ही लांच होगी बहेट डिजाइन और स्टालिस लुक के साथ जबरज़स फीचर से भी मिलेंगे एक्टिवा स्कूटर तो अपने याब में एक दंदार स्कूटर है इस स्कूटर में आपको स्पूर्टी लुक देखनों को मिलेगा इसमें अमेजिंग फीचर्स और धांसू इंजन भी मिलेगा जो दूसरे बाइक को भी कड़ी टकर देगा हॉन्डा एक्टिवा 7G लांच होते ही आटो बजार में जम कर धुम मचाएगा हॉन्डा एक्टिवा 7G इसकूटर के फीचर्स की बात करें तो कमपनी ने इसमें मौझूदा इसकूटर से ज्यादा हाइटेक बनाने की तयारी कर चुकी है जिसमें इसके एनालाग मीटर को डिजिटल मीटर में बदला जा सकता है जिसमें डिजिटल स्पीडो मीटर, डिजिटल ट्रिमीटर, डिजिटल ओडो मीटर मिल जाता है हॉन्डा कमपनी ब्रेकिंग सिस्टम के फ्रेंट विल में डिस्क ब्रेक लगा सकती है जिसके साथ कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम को जोड़ा गया है नए Honda Activa 7G स्कूटर के ब्रेकिंग सिस्टम के साथ कंपनी ने इसके टायर में भी बड़ा बदलाव किया है के अलावा कंपनी ने इसके विल साज को बढ़ा कर 310 mm फ्रेंट टायर दिया गया है इसके साथ ही 260 mm जीर टायर दे सकती है अब इसके कनेक्टिविटी फीचर्स की बारे में बताएं तो Honda Activa 7G स्कूटर में USB चार्जिंग पॉइंट, Bluetooth कनेक्टिविटी, AI पैधारित कनेक्टिविटी, Call, SMS, Alert, Engine, Kill Switch जैसे स्मार्ट फीचर्स देखने को मिल सकते हैं Honda Activa 7G के डिजाइन के बारे में आधिकारिक जानकारियां भी सामने आई हैं लेकिन जानकारों का मानना है कि इसके डिजाइन में कुछ ज़्यादा बदलाओ देखने को नहीं मिलेगा आम तोर पर अब तक हर एक्टिवा स्कूटर्स का डिजाइन पुराने मॉडल के समान ही रहा है हलांके फीचर्स के मामले में नियो एक्टिवा स्कूटर्स मौजूदा मॉडल से काफी अपडेट हो गई नहीं Honda Activa 7G स्कूटर के इंजन के बारे में बात करें तो इसके इंजन को अपडेट करते हुए इसमें हाइबिरिट इंजन दिया गया है Honda Company 110 CC Fan Cooled 4 Stroke इंजन के साथ देखने कोई मिल जाता है इंजन में 7.68 BHP की अधिकतम पावर और 8.79 Nm कार्ट पीक टॉर्क जनेरेट करता है इस स्कूटर के प्राइस के बारे में बताएं तो एक टीवा के 60 को 70 से 80 हजार रुपए के बीच बेचा जाता है वहीं अगर हम आने वाले 7G वेरियंट की बात करें तो इसकी कीमत करीब नबे हजार रुपए तक हो सकती है और यह एक सुरूम कीमत रहेगी अगर आप लोगों के यह वीडियो पसंद आया हो यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक तता चैनल को सब्सक्राइब करके अपना स्रपोर्ट दिखाएं ताकि हम ऐसे ही आटो मुबाल से रिलेटेट इन्फार्मेटिव जानकारियां लाते रहें तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाय